कृपया ध्यान रखें कि इस चैनल में सभी की सभी जो जानकारी है वो शैक्षिक और सूचनात्मक उद्देश्यों के लिए है। इस YouTube Channel में प्राप्त किसी भी जानकारी को वित्तीय सलाह, कानूनी सलाह या तो व्यक्तिगत सलाह के रूप में नहीं लिया जाना चाहिए। जय हिंद दोस्तों, काफ़ी टाइम से हम इंतजार कर रहे थे कि यूएस प्रेसिडेंशियल इलेक्शन कब होगा। अब इंतजार खत्म हुआ। आज की तारीख में अमेरिकन इलेक्शन होने वाला है। आज है 5 नवंबर 2024, आज की तारीख को इलेक्शन होगा। अब सवाल यहाँ पे ये आएगा कि कौन विन करेगा, डोनाल्ड ट्रंप या कमला हैरिस। और साथ ही साथ ये भी सवाल आता होगा कि रिजल्ट कब आएगा और रिजल्ट के टाइम पे मार्केट के अंदर क्या-क्या हो सकता है, उसके बारे में हम डिटेल में बात करने वाले हैं। दोस्तों, अगर डोनाल्ड ट्रंप है वो इलेक्शन विन करते हैं तो क्रिप्टो वाले काफ़ी ज़्यादा खुश होंगे, और कमला हैरिस अगर इलेक्शन विन करते हैं तो हो सकता है कि थोड़ा सा पैनिक वाला हमें माहौल देखने को मिले। बट डरने वाली कोई बात नहीं है, आगे जाके मार्केट है वो संभल जाएगा, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप Cryptocurrency को ज़्यादा चाहते हैं, उसके लिए काफ़ी सारी पॉजिटिव चीज़ें भी हमें बता चुके हैं और काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव वादे भी कर चुके हैं। ऐसे वादे कमला हैरिस ने नहीं किए हुए हैं। तो यहाँ पर क्रिप्टो यूज़र ज़्यादा से ज़्यादा ये चाहते हैं कि डोनाल्ड ट्रंप इलेक्शन को विन करे। अब यहाँ पर डेट एंड आंकड़े बता देता हूँ। अमेरिकन इलेक्शन आज के दिन, मतलब आज है थर्सडे 5 नवंबर 2024 को होना है। दोस्तों, रिजल्ट एक्सपेक्ट किया जा रहा है आज के दिन, अमेरिका का आज का ही दिन रहेगा छः पी एम, छः पी एम अमेरिकन टाइम, और इंडियन जो टाइम रहेगा, इंडियन स्टैंडर्ड टाइम साढ़े चार ए एम, मतलब मॉर्निंग के टाइम की बात हो रही है। मॉर्निंग के साढ़े चार बजे के आसपास रिजल्ट है हमारे सामने आ सकते हैं, साढ़े चार A M Indian standard time morning के, याद रखना मॉर्निंग के साढ़े चार बजे रिजल्ट आएगा, ये आपको नोट करके रखना पड़ेगा, ठीक है। आगे यहाँ पर हम बात करेंगे कि रिजल्ट आने के बाद विनर अपनी ऑफिस के अंदर कब जाएगा, तो विनर कब से प्रेसिडेंट बन जाएगा और कब से ऑफिस संभालेगा, कब से व्हाइट हाउस के अंदर बैठेगा। तो कहीं ना कहीं देखेंगे तो 20 जनवरी 2025 के दिन व्हाइट हाउस के अंदर विनर है वो बैठेगा, जैसे हम यहाँ पे इंडिया के अंदर कहते हैं कि शपथ लेंगे, तो वो शपथ 20 जनवरी 2025 के अंदर लेंगे और व्हाइट हाउस के अंदर एंटर करेंगे और फिर अगले 4 साल तक का वो हैंडल करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे क्लैरिटी आ चुकी होंगी कि आज ही के दिन यहाँ पे इलेक्शन होने वाला है 5 नवंबर 2024, और काफ़ी ज़्यादा लोग हैं कुछ एक्सपेक्ट करना शुरू किए कि ये विन करेगा या ये विन करेगा। उसके बाद रिजल्ट यहाँ पे 6 पी एम की बात हो रही है अमेरिकन टाइम, और इंडियन टाइम सुबह साढ़े चार बजे, ठीक है। और उसके बाद व्हाइट हाउस के अंदर कब विनर एंटर होगा, 20 जनवरी 2025 को। तो यहाँ पर अब क्लैरिटी आप लोगों को मिल चुका होगा।
अब दोस्तों हम लोगों ने कुछ पोल करवाया था हमारे ट्विटर अकाउंट के अंदर, वजीरेक्स पैसा वापस दो ये वाला ट्विटर अकाउंट हम लोगों ने बनाया स्पेशली वजीरेक्स के लिए। और पहले हमारा ऑफिशियल था Online Crypto School के नेम से, जो कि आगे जाके अगेन ये चेंज होगा, Online Crypto School ही नेम रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोगों ने एक वोटिंग करवाया था, उसके अंदर हवा किस तरफ जा रही है, तो हवा जा रही है ट्रंप की ओर। क्रिप्टो वाले चाहते हैं कि ट्रंप विन करे, 82% तक कहीं भी यहाँ पे वोटिंग किया जा रहा है ट्विटर के अंदर, तो क्रिप्टो वाले वोट कर रहे हैं ट्रंप को। ज़्यादा से ज़्यादा संभावना है, 80% प्रतिशत संभावना है कि डोनाल्ड ट्रंप है वो ये इलेक्शन है वो विन करेंगे। बाकी देखते हैं कौन विन करता है। अब यहाँ पे बड़े-बड़े लोगों की राय हम सुनते हैं। सबसे पहले एलोन भैया क्या चाहते हैं? एलोन भैया ये चाहते हैं कि डोनाल्ड ट्रंप इलेक्शन को विन करे। उसके बाद आगे हम बात करेंगे, जोई रोगन ने ऑफिशियली ये बता दिया है कि डोनाल्ड ट्रंप है वही यहाँ पे प्रेसिडेंट है वो बनेगा। आगे हम बात करेंगे तो जिम क्रैमर ने ऐसा कहा है कि मार्केट, मार्केट का ट्रेंड इंडिकेट कर रहा है कि कमला हैरिस है वो विक्ट्री बनेंगे। तो कुछ लोग कह रहे हैं कमला हैरिस और क्रिप्टो वाले कहते हैं कि डोनाल्ड ट्रंप, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा क्रिप्टो यूजर्स को आप पूछोगे तो डोनाल्ड ट्रंप का ही नेम लेंगे। बाकी स्टॉक मार्केट के ट्रेडर हैं, मे बी ये लोग कमला हैरिस को चाहते हैं। अब देखते हैं कौन आता है। यहाँ पे ट्रंप भी आ सकते हैं, कमला हैरिस भी आ सकते हैं। ट्विटर के ट्रेंड के हिसाब से, कुछ सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के ट्रेंड के हिसाब से ज़्यादा हवा डोनाल्ड ट्रंप की ओर जा रहा है। तो कम्प्लीटली वर्ल्ड वाइड मार्केट को हम देखेंगे तो मार्केट के सेंटीमेंट जो है वो थोड़े ख़राब है, क्योंकि मार्केट अभी ग्रीन की ओर नहीं चल रहा है, मार्केट अभी रेड की ओर चल रहा है। तो मेरे हिसाब से अगर इलेक्शन से पहले मार्केट रेड की ओर चलता है तो इलेक्शन के बाद एकदम से उल्टा हो सकता है, एकदम से मार्केट ग्रीन की ओर चल सकता है। पहले से आपको ये समझना होगा, फिर डोनाल्ड ट्रंप विन करे या फिर कमला हैरिस विन करे। ये दूसरे मार्केट है, निफ्टी है, बैंक निफ्टी है, सेंसेक्स है, ऐसे S and P five hundred index है, सारे के सारे आंकड़े माइनस में चल रहे हैं। रिलायंस इंडस्ट्री है वो भी देखेंगे तो माइनस के अंदर चल रहे हैं, एच डी एफ सी है वो भी माइनस के अंदर। तो इंडियन स्टॉक मार्केट की बात करेंगे तो माइनस की ओर जा रहे हैं और कहीं ना कहीं अमेरिकन स्टॉक मार्केट की बात करेंगे तो वो भी माइनस की ओर चल रहा है। और क्रिप्टो मार्केट की हम बात करेंगे तो क्रिप्टो मार्केट आज मॉर्निंग से थोड़ा पॉजिटिव साइड चलना शुरू हुआ है। दोस्तों अभी हम बिटकॉइन की बात करेंगे तो बिटकॉइन का प्राइस फिलहाल लास्ट 24 घंटों के अंदर डेढ़ परसेंट के आसपास प्लस हुआ है। तकरीबन तकरीबन बिटकॉइन का प्राइस अभी चल रहा है sixty eight thousand six hundred and seventy dollar. अभी यहाँ पे ना इलेक्शन हुआ है ना रिजल्ट आया, उससे पहले पॉजिटिव चलना शुरू हुआ है। हो सकता है इलेक्शन के टाइम पे उल्टा खेल हमारे सामने कर दे, ठीक है, हो सकता है, सभी की सभी चीज़ें हो सकती हैं। एक आप लोगों को सपोर्ट का ध्यान रखना होगा कि बिटकॉइन का प्राइस 65,000 डॉलर से नीचे बड़ा कैंडल क्लोज नहीं करना चाहिए। ये ग्रीन लाइन है वो सपोर्ट एरिया है और हो सकता है यहाँ तक मार्केट वीक मारे, क्योंकि रिजल्ट आएगा, मैनिपुलेशन होगा और पंपिंग डंपिंग छोटा मोटा नहीं होगा। मेरे हिसाब से 3000 से लेके 5000 डॉलर के इफेक्ट यहाँ पे आपको देखने को मिल सकते हैं। तो बिना एसएल के काम नहीं करना है। इलेक्शन से पहले मार्केट ऊपर अभी जाना शुरू हुई है तो हो सकता है इलेक्शन के बाद ही मार्केट अगेन यहाँ पे करेक्शन ले और फिर थोड़े टाइम के बाद अगेन मार्केट रिकवरी दिखाए। और अगर डोनाल्ड ट्रंप विन करते हैं तो भी डंप, पहले तो डंप आए, ठीक है, अगर डोनाल्ड ट्रंप भी विन करते तो डंप आए, क्योंकि लोग पॉजिटिव हो जाएंगे एकाएक, तो एक बार लिक्विडेशन गेम होगा, एक ग्रीन लाइन की ओर आ सकती है मार्केट। और तकरीबन तकरीबन ये प्रीवियस वीक जो कि सिक्सटी फोर थाउजेंड डॉलर से नीचे भी वीक मार सकती है, बट ओवरऑल मार्केट एक ग्रीन लाइन से ऊपर रहनी चाहिए। तकरीबन तकरीबन अभी जो ग्रीन लाइन आ रही है उसका आंकड़ा मैं बताने की कोशिश करूँ तो सिक्सटी फाइव थाउजेंड एट हंड्रेड, मतलब आपको सिक्सटी फाइव थाउजेंड डॉलर को ही आ, आपको याद रखना है कि सिक्सटी फाइव थाउजेंड डॉलर से ऊपर मार्केट रहनी चाहिए, ठीक है। तो अभी क्या कर सकते हैं, इलेक्शन के टाइम पे छोटे मोटे शॉर्ट यहाँ पे कर सकते हैं इसके ऊपर, क्योंकि मेरे हिसाब से अगेन यहाँ पे मार्केट गिर सकती है और फिर यहाँ से लॉन्ग कर सकते हैं। अगर शॉर्ट का रिस्क नहीं लेना है तो लॉन्ग के लिए यहाँ पर आप ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि उसमें ज़्यादा एक्यूरेसी रहेगा। इस जोन के अंदर लॉन्ग को बिल्ड करना शुरू करें, जैसे ही मार्केट नीचे आए छोटे मोटे लॉन्ग लोवेस्ट लेवरेज के साथ, और फिर हम एक्सपेक्ट करेंगे कि यहाँ पर पॉसिबल एक बड़ा मूव हमें देखने को मिले। बिटकॉइन का price again seventy two thousand dollar, seventy three thousand dollar and seventy five thousand dollar तक भी हिट करे। तो उम्मीद करता हूँ ये चीज़ें समझ आई होंगी। अब कौन विन करता है वो हम देखते हैं और उसी के आधार के ऊपर मार्केट थोड़ा सा पंपिंग एंड डंपिंग होगा। ऐसा नहीं कि डोनाल्ड ट्रंप विन कर गए और मार्केट सीधा पंप हो जाए, ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। मेरे हिसाब से पहले लिक्विडेशन गेम होगा और फिर मूवमेंट आएगा। ट्रंप जीतेंगे तो मार्केट ऊपर तो जाएगा, बट पहले हिरा फिरा के, ठीक है।